नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका Ndc निःशुल्क क्लासेस में। तो उम्मीद करता हूं आप सभी जो हैं अच्छे होंगे और बढ़िया तैयारी में जुट चुके होंगे, क्योंकि अब तो जैसा कि एक न्यूज आ चुकी है कि REET सिर्फ पात्रता परीक्षा होगी और REET फर्स्ट लेवल जो है वो भी आजीवन वैधता कर रहे हैं इस प्रमाण पत्र की, है ना। तो बहुत अच्छी बात है। तो हम जो हिंदी व्याकरण की क्लासेस कंटिन्यू कर रहे हैं, हमने वर्ण, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण और क्रिया तक के टॉपिक कर लिए हैं। क्रिया टॉपिक में जो है काफी लंबा खींचने का प्रयास किया, इसलिए ताकि आपको बढ़िया तरीके से समझ आ जाए। तो कई बार ऐसा ना सोचें कि सर ने ये ढंग से नहीं पढ़ाया वैसा, क्योंकि टेस्ट जो लिया था हमने तो टेस्ट में आपने अच्छी परफॉर्मेंस दी है, बढ़िया अच्छी परफॉर्मेंस दी है, और आप सभी जानते हैं कि क्वेश्चंस का लेवल अच्छा था। और एक टेस्ट और होगा, लेकिन इस बार का जो टेस्ट होगा वो सरप्राइज होगा थोड़ा सा। क्यों? क्योंकि अगर पहले कह दिया भाई आज टेस्ट होगा सबको आना है, तो कोई नहीं आता, है ना। तो इस बार जो रेगुलर आते हैं उनको टेस्ट मिल जाएगा, जो रेगुलर नहीं आते उनको टेस्ट नहीं मिलेगा, तो बाद में मिलेगा। देखो बाद में का मजा नहीं होता, एक लाइव का लाइव मजा। दूसरी बात, एक बात बता दूं, हिंदी की क्लासेस मैं बिल्कुल भी नहीं हटा रहा हूं अभी फिलहाल के लिए, लेकिन हिंदी के जो क्लासेस, जो सामाजिक के क्लासेस हैं वो आपको लाइव ही मिलेगी, और हिंदी के क्लासेस जो हैं वो दो से तीन घंटे तक रहेगी, उसके बाद हटाई जाएगी। अब आप कहो सर हटाओ मत, हम हाउसवाइफ हैं या फिर जो भी प्रॉब्लम्स है सर हम जॉब करते हैं। मैंने टाइम सबसे पूछ के तय किया है और अनुशासन के लिए कुछ नियम अनिवार्य हैं। आप इसमें अगर हमें गलत समझते हैं तो हम क्षमा प्रार्थी हैं, लेकिन आपको निःशुल्क पढ़ना है तो नियमित आना पड़ेगा। हम कैसे आ रहे हैं, हम भी तो आ रहे हैं ना, तो आपको भी आना पड़ेगा। सुबह से छह बजे से लेकर रात तक पढ़ाते पढ़ाते गला बैठने लगता है, ठीक है, आवाज बदलने लग जाती है। तो जब हमें आलस नहीं है तो आपको किस बात का, बस सीधी सी बात है, इसलिए आपको रेगुलर आना ही पड़ेगा लाइव। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। हमारी जो व्याकरण है वो चल रही है और आज का टॉपिक बहुत शानदार होने वाला है। आज का टॉपिक जो है बहुत जबरदस्त होने वाला है। जिन्होंने टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है वो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन जरूर करें, Ndc क्लासेस, क्योंकि आज वाली पीपीटी जो है वो टेलीग्राम चैनल पर अपलोड कर दूंगा, ठीक है, ओके। जी हाँ, हम टॉपिक कर रहे हैं अव्यय। अव्यय आप सभी जानते हैं कि अविकारी होता है। अविकारी से तात्पर्य भी आप सभी जानते हैं कि अविकारी यानी जिनमें विकार उत्पन्न नहीं होता, विकार उत्पन्न नहीं होता, जिसमें विकार उत्पन्न नहीं होता वो अविकारी होते हैं। लिंग, पुरुष, काल के आधार पर जो कोई परिवर्तन नहीं होता, वचन के आधार पर। जैसे मान लो एक मैंने वाक्य लिखा, राजेश राजेश तेज दौड़ता है, राजेश तेज दौड़ता है। अब यहां पर अगर मैं सीमा कर देता हूं, सीमा तेज दौड़ती है, सीमा तेज दौड़ती है। यहां हम कर देता हूं हम, हम तेज दौड़ते हैं, हम तेज दौड़ते हैं। तो अब देखिए इसमें एक वाक्य ऐसा है, ये तेज, जो तेज शब्द आया है इसमें कोई परिवर्तन नहीं हो रहा है। क्यों नहीं हो रहा है? क्योंकि यह अविकारी है। क्या ऐसा हो जाएगा कि राजेश तेज दौड़ता है, सीता या सीमा तेजी दौड़ती है और हम सब तेजों दौड़ते हैं, क्या ऐसा परिवर्तन हो सकता है? तो आप कहोगे नहीं सर, ऐसा परिवर्तन बिल्कुल भी नहीं हो सकता। तेज दौड़ता है, सब में तेज ही होगा। वे शब्द जिनमें कोई विकार उत्पन्न नहीं होता वो क्या होते हैं? अविकारी होते हैं, अव्यय, जिनका व्यय न हो वो शब्द होते हैं अव्यय, या फिर उन्हें कहा जाता है अविकारी। जैसे कैलाश कल आएगा, सुनीता कल आएगी, धीरज सॉरी हम कल आएंगे। ठीक है, कैलाश कल आएगा, सुनीता कल ही आएगी, हम कल आएंगे, क्या ऐसा हो जाएगा? ऐसा नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि ये अविकारी है, और जहां विकार उत्पन्न नहीं होता वहां पर क्या होता है? अव्यय। उस टॉपिक का नाम क्या होता है? अव्यय। देखिए अब हम चलते हैं क्रमबद्धता से पढ़ने की ओर। अव्यय को अविकारी भी कहते हैं, बिल्कुल कहते हैं, हम जानते हैं अव्यय को अविकारी भी कहते हैं। अव्यय का शाब्दिक अर्थ होता है जो व्यय न हो, यानी जिसमें किसी भी प्रकार से परिवर्तन नहीं आए, जो व्यय न हो, जो खर्च न हो, जो जिसमें विकार उत्पन्न नहीं हो, वही होते हैं अव्यय शब्द। ऐसे शब्द जिनके रूप, लिंग, वचन, कारक, काल, पुरुष आदि के कारण कोई परिवर्तन नहीं होता, जो सदा अपने मूल रूप में बने रहते हैं, उन्हें अव्यय या अविकारी शब्द कहा जाता है। उन्हें क्या कहा जाता है? अव्यय या अविकारी शब्द कहा जाता है। जैसे धीरे, मैंने कहा विकास धीरे चलता है, मैं, अ, विकास धीरे चलता है, और मीना धीरे चलती है या धीरे चलती है और हम सब धीरों चलते हैं, ऐसा नहीं होगा। चाहे मीना चले तो धीरे चलेगी, चाहे विकास चले तो धीरे चलेगा, और चाहे हम सब चलें तो भी क्या होगा, धीरे ही होगा। तो इसमें विकार उत्पन्न नहीं होता, इसलिए ये कौन सा है, अव्यय शब्द है। जैसे अब सुनीता अभी आएगी, मैं अब आऊँगा और हम सब अबो आएँगे। क्या ऐसा हो सकता है अब्बा? ऐसा नहीं हो सकता है। अब्बा, अब्बी, अभी कुछ नहीं होगा, ठीक है। वाह आदि, ये सारे शब्द क्या होते हैं, अव्यय होते हैं। अव्यय के चार भेद होते हैं। सबसे पहले होता है क्रिया विशेषण। क्रिया की विशेषता बताने वाले शब्दों को क्या कहा जाता है, क्रिया विशेषण कहा जाता है। संबंध बोधक अव्यय है ना, संबंध बोधक अव्यय में संज्ञा के साथ संबंध बताए जाएँगे, तो वो हम आगे देखेंगे। ये लगभग एक जैसे होते हैं, एक बारीक अंतर होता है, वो हम सीखेंगे। समुच्चय बोधक अव्यय जो होते हैं, जो दो शब्दों को जोड़ते हैं या दो वाक्यांशों को जोड़ते हैं, ठीक है, उनमें चाहे व्यधिकरण हो चाहे समानाधिकरण हो, अलग-अलग प्रकार से होता है। जैसे इसमें और, किंतु, किंतु, लेकिन, परंतु, इस प्रकार के और, किंतु, लेकिन, परंतु, ताकि, मानो, अतः, फलतः, इसलिए, ये सारे शब्द इसी में आ जाते हैं। उसके बाद आता है विस्मयादि बोधक। विस्मयादि बोधक आप सब जानते हो, अरे, वाह, छी, ये इस प्रकार से शब्द आते हैं। तो ये अव्यय के चार भेद होते हैं। अब जैसे एक चीज मैं हमेशा कहता रहता हूं कि जिन्होंने अब तक वीडियो को लाइक नहीं किया है वो लाइक करें एंड शेयर करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर जरूर किए, किया करें दोस्तों, क्योंकि आप जो पढ़ने आते हैं तो आपके साथ साथ आपकी ये जो हम पढ़ा रहे हैं ये औरों तक भी पहुंचना चाहिए। ऐसा ना सोचें, कुछ कहते हैं नहीं सर हम जो है ऐसी क्लासेस जो हैं औरों को नहीं देना चाहते, कंपटीशन का युग है। विद्या ददाति विनयम, विद्या बांटने से बढ़ती है। दूसरी बात एक चीज और है, हम कहते हैं कि भाई शेयर करें, तो शेयर करना कहना कोई गुनाह नहीं है। कुछ लोग कहते हैं कि क्या बार बार बीच में शेयर करना, शेयर करना, शेयर करने का कहना कोई गुनाह नहीं है, क्योंकि आप सभी जानते हैं, क्योंकि हर किसी का कोई ना कोई एक स्वार्थ होता है। आप इसमें स्वार्थी समझे तो समझ सकते हैं, लेकिन हम भी चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा हमारा चैनल लोगों तक पहुंचे, उन्हें पता चले, उनको बढ़िया से बढ़िया। हाँ, ये सोचिए साल भर पहले तो बहुत नॉर्मल चीज़ पढ़ाता था, बोर्ड भी सही नहीं था, धीरे धीरे आप लोगों के लिए कितना कहाँ तक आ गए हम, आप लोगों की सुविधाओं के लिए, तो थोड़ा सा हमारा सहयोग बराबर करते रहें, ठीक है। कुछ लोग करते हैं, ऐसी बात नहीं है, कुछ लोग क्या है सोचते हैं कि हमें, अरे हमें गर्ज नहीं है भाई, पढ़ा रहे हैं और गुरुदक्षिणा के रूप में अगर कुछ मांगा मांगा जा रहा है तो वो गलत नहीं है, ठीक है। क्रिया विशेषण, सबसे पहले हम पढ़ेंगे क्रिया विशेषण। क्या पढ़ेंगे? क्रिया विशेषण। देखो, क्रिया की विशेषता बताने वाले जो अव्यय होते हैं वो क्या कहलाते हैं? क्रिया विशेषण कहलाते हैं। जो क्रिया की विशेषता बताता है वो क्रिया विशेषण कहलाता है, इसमें कोई दो राय नहीं है। क्रिया विशेषण के चार भेद होते हैं। कौन कौन से होते हैं? कालवाचक क्रिया विशेषण, स्थानवाचक क्रिया विशेषण, परिमाणवाचक क्रिया विशेषण और रीतिवाचक क्रिया विशेषण। कालवाचक यानी कब, अब, अभी, परसों। तो इसमें कैसे होगा? जैसे, ठीक है, अब जैसे अब कब से तो प्रश्न हो जाएगा, जैसे मान लो, अच्छा इसका उत्तर कब से आता है, हाँ ठीक है, जैसे अब राजेश अब आ रहा है, राजेश अब आ रहा है, तो यहां क्रिया क्या है? आ रहा है, और आने का काम कब हो रहा है? अब हो रहा है। जैसे वह अभी आया है, तो यहां पे क्रिया क्या है, क्रिया की विशेषता क्या है, वो क्रिया अभी संपन्न हुई है। तो जो कालवाचक, इसको व्याख्या से अगर हम कहें, देखो जब किसी क्रिया की काल संबंधी विशेषता बताई जाएगी तो वहां कालवाचक क्रिया विशेषण होगा। जब किसी क्रिया की स्थान संबंधी विशेषताएं बताई जाएगी वहां स्थानवाचक क्रिया विशेषण होगा। जब किसी क्रिया की परिमाण संबंधी, ये परिणाम लिख दिया, ये परिमाण है, परिमाण संबंधी विशेषता बताई जाएगी तो वहां होगा परिमाणवाचक यानी मात्रा संबंधी। जब किसी की क्रिया के होने का तरीका पता चलेगा तब वहां होगा रीतिवाचक क्रिया विशेषण। अब इसको ढंग से पढ़ते हैं, है ना, अब इसको थोड़ा सा और विस्तृत पढ़ते हैं। देखो सबसे पहले होता है कालवाचक क्रिया विशेषण। वे अव्यय शब्द जो क्रिया के होने या करने के समय का बोध कराते हैं वो कालवाचक क्रिया विशेषण होते हैं। इससे बेस्ट नोट्स नहीं मिलेंगे आपको। कैसे? आपको ज्ञान का भंडार कहीं मिल जाएगा, लेकिन सरल सारगर्भित इससे बेस्ट नोट्स, बेस्ट नोट्स नहीं मिलेंगे। जैसे शब्द देखना, फिर, कल, अब, आज, प्रतिदिन, प्राय, साय, अभी अभी, लगातार, अब तक, अब तक पूरा, ठीक है, ये अब तक एक साथ में कोमा गलत लगा दी, जब, कई बार, बहुधा, रोज, आजकल, आखिर, नित्य, तत्काल, हमेशा आदि, ठीक है, ये कुछ और लिख दिया मैंने एक्स्ट्रा, निरंतर, सतत, बार बार, कितनी दफा, हर दफा। ये सारे शब्द, ये सारे शब्द अगर आप रट भी लेते हो, ये सारे शब्द अगर किसी क्रिया से पूर्व आ जाएं तो वहां सौ प्रतिशत होता कौन सा है? कालवाचक क्रिया विशेषण। जैसे मैंने कहा मोहन प्रतिदिन दौड़ता है या दौड़, मोहन प्रतिदिन दौड़ता है, तो क्रिया क्या है? दौड़ना। दौड़ने का काम कब कब हो रहा है? प्रतिदिन। तो दौड़ने की विशेषता क्या है? प्रतिदिन। अब आप कालवाचक क्रिया विशेषण को पता लगाने के लिए अगर चाहते हो पता लगाना तो कब से उत्तर आ जाता है। जैसे मान लो एक ही चीज, एक ही संज्ञा लेते हैं हम, मोहन फिर आ रहा है, मोहन कब आ रहा है? फिर आ रहा है। मोहन कल आएगा, मोहन कब आएगा? कल आएगा। मोहन अब आया है, मोहन कब आया है? अब आया है। मोहन आज रो रहा था, मोहन कब रो रहा था? आज रो रहा था। मोहन प्रतिदिन पढ़ता है, मोहन कब पढ़ता है? प्रतिदिन पढ़ता है। मोहन प्राय, मोहन प्राय घूमने जाता है, मोहन कब घूमने जाता है? प्राय। मोहन साय आएगा या मोहन साय, सायकाल को आया, तो कब आया? सायकाल। तुम अभी अभी आए हो, तुम कब आए हो? अभी अभी आए हो। तुम लगातार पढ़ रहे हो, तुम कब पढ़ रहे हो? लगातार, मतलब एक समय से दूसरे समय तक लगातार, मतलब इस समय से लेकर इस समय तक लगातार पढ़ा जा रहा है। तुम अब तक नहीं आए, तुम कब तक नहीं आए? अब तक, ठीक है। तुम कब नहीं आए? अब तक। तुम कब जाओगे? भाई जैसे मान लो तुम आ, ये जब से कोई वाक्य नहीं बन रहा है, जैसे कई बार मैंने तुम्हें कई बार कहा है, कब कहा है? कई बार। देखो ये कई बार जो शब्द है ना, ये कंफ्यूज करता है, एक तो ये शब्द, लेकिन ये कालवाचक का है, नो डाउट, आप निश्चिंत होकर याद कर सकते हैं। जैसे मैंने तुम्हें बहुधा कहा है, बहुधा मतलब बहुत बार कहा है, तो ये भी शब्द जो है वो कालवाचक क्रिया विशेषण का शब्द है। जैसे मान लो वह बहुधा आया करता है, तो ये बहुधा का मतलब होता है बहुत बार, बहुधा का मतलब होता है बहुत बार। तो आप तो शब्द रट सकते हैं। तुम रोज नहाया करो, तुम कब नहाया करो? रोज नहाया करो। आजकल, आखिर तुम, तुम आखिर आ ही गए, तुम आखिर आए गए। आखिर का मतलब अंत तक, समय का बोध करा रहे, ये भी शब्द कंफ्यूज करने वाला शब्द है। तुम नित्य नहाया करो, मतलब नित्य रोज हो गया। तत्काल आओ, कब आओ? तत्काल, इसी समय। तुम हमेशा आया करो, कब आया करो? हमेशा आया करो। निरंतर मतलब लगातार, वही बात हो गई। सतत का मतलब भी होता है लगातार, जो काफी समय से निरंतर जारी है। तुम बार बार, कितनी दफा, मैंने तुम्हें कितनी दफा कहा है, ये जो है ना कितनी दफा, ये ऐसा लगता है परिमाणवाचक का है, जबकि ऐसा नहीं है। दफा का मतलब होता है बार, मैंने तुम्हें कितनी बार कहा है, बार यानी समय, ठीक है। तुम हर दफा मेरे पास ही क्यों आते हो, तुम हर दफा आ जाते हो, हर दफा यानी हर बार आ जाते हो। तो हर बार, कितनी बार, कई बार, बहुधा, आखिर, ठीक है, सतत है, ये कुछ ऐसे शब्द हैं, आप अगर इन शब्दों को ही पढ़ लो ना तो आपके अव्यय का एक भी प्रश्न गलत नहीं होगा, ये मेरा आपसे वादा है। क्योंकि कालवाचक में इससे डीप वो आपसे नहीं पूछा जाएगा, चाहे वो कोई सा भी पेपर आ जाए। ये सारे शब्द अगर आपको पता है, कौन कौन से, फिर, कल, अब, आज, प्रतिदिन, प्राय, साय, अभी अभी, लगातार, अब तक, ये एक साथ में, अब तक, जब, कई बार, बहुधा, रोज, आजकल, आखिर, नित्य, तत्काल, हमेशा आदि, निरंतर, सतत है, बार बार, कितनी दफा, हर दफा, ये क्या है?
कालवाचक हैं, जो क्रिया से ठीक पहले प्रयुक्त होते हैं और क्रिया की समय संबंधी या काल संबंधी विशेषता बताते हैं, वो कालवाचक क्रिया विशेषण कहलाते हैं। क्लियर बात है? चलिए अगला देखते हैं, स्थानवाचक क्रिया विशेषण। वे अव्यय शब्द जो क्रिया के स्थान का बोध करवाते हैं, यह भी बहुत बढ़िया बात है। स्थानवाचक क्रिया विशेषण जो होते हैं वो आप देखिए, देखो एक बात बता दूं, यहां पे मैं जो है कंफर्ट जो है ना वो फील करता हूं, जो व्हाइट बोर्ड और मार्कर पे पढ़ाता है ना उसी पे कंफर्ट फील करता हूं। ये आप लोगों के लिए ही इतनी मेहनत की जा रही है। बाकी जो, आ, जिन्होंने हिंदी सेकंड ग्रेड फर्स्ट ग्रेड के कोर्स ले रखे हैं हिंदी पॉइंट एप्लीकेशन पर, उन सबको मैं, आ, व्हाइट बोर्ड वाली क्लासेस ही देता हूं। वो इसलिए देता हूं क्योंकि मेरा मानना यह है कि व्हाइट बोर्ड पर एक टीचर होता है वो ज़्यादा अच्छे से एक्सप्लेन कर पाता है। तो मेरा मानना है, व्यक्तिगत राय है, मैं ये नहीं कहता कि सारे यही पढ़ाएं, ये मेरी व्यक्तिगत राय है। तो मैं अपने आप को कंफर्ट फील करता हूं। तो जो हिंदी REETHINDI का कोर्स ले रहे हैं, जो लैंग्वेज फर्स्ट और सेकंड का, जिसके शायद मूल एक नाम मात्र का चार्ज रख रखा है, उसमें उनको नोट्स भी मिलेंगे, जो नोट्स हैं और क्लासेस भी मिलेंगी और टेस्ट सीरीज भी मिलेंगी। उनको ऑफलाइन क्लासेस मिलेगी, जो ऑफलाइन रिकॉर्डिंग है वो मिलेगी, और साथ साथ में ये भी मिलेगी। क्यों मिलेंगी दोनों, इसका कारण बताता हूं। क्योंकि देखो ऑफलाइन में मेरा जो है थोड़ा सा ऐसा लगता है, मैं मतलब जैसे कहता है ना कि एकदम खुल के फील एट होम है ना, एकदम खुल के पढ़ा पढ़ाता हूँ। इसमें मुझे थोड़ा सा ऐसा लगता है जैसे मैं बंदिश में हूँ, फिर भी मैं आपको बढ़िया पढ़ाने का जो प्रयास कर रहा हूँ। कोई कमी अगर नजर आए तो आप मुझे व्हाट्सएप पे जरूर बताएं कि सर थोड़ा सा आप इसको इस तरह से जरूर पढ़ाएं ताकि उसमें सुधार किया जाएगा। वैसे कमी रखूंगा नहीं मैं। और एक दूसरी बात बता दूं, जो चीज आपको यहां बता दी है सौ प्रतिशत जो है वो एग्जाम में आएगी। सौ प्रतिशत मतलब क्योंकि मैं व्याकरण एग्जाम को ध्यान में मद्देनजर रखते हुए ही आपको व्याकरण पढ़ा रहा हूं। जैसे अब मैंने ये बताया कि स्थानवाचक क्रिया विशेषण में क्रिया की स्थान संबंधी विशेषता बताई जाती है, तो क्रिया से ठीक पहले अगर इन शब्दों में से कोई शब्द आता है और वो स्थान संबंधी क्रिया की विशेषता बताता है तो वहां स्थानवाचक हो। जैसे परे, तो अब इस बात को देखो, यूं आया वाक्य परे हटो, तो परे हटो का मतलब क्या होता है? दूर हटो। दूर हटो मतलब एक आदमी यहां खड़ा है और वो दूर हटेगा तो वो स्थान संबंधी विशेषता हुई, एक स्थान से दूसरे स्थान जाएगा। तो देखो आज आर पार होंगे, आर या पार, तो इसका मतलब आर पार शब्द भी कैसा है? स्थान संबंधी विशेषता, यानी इस पार या उस पार, ऐसी बात हुई ना। अलग, तुम अलग हो जाओ। अगर कोई आदमी अगर किसी चीज से अलग हो रहा है तो वो एक स्थान से क्या हो रहा है, दूसरे स्थान पर हो रहा है, वह अलग हुआ।
तले, पैरों, जैसे कहते हैं ना पैरों तले जमीन, तल, तल यानी स्थल है, तल यानी स्थल है, ठीक है। तो ये तले शब्द भी अगर आ जाता है, है ना, तो वहां पर भी अब इनके क्या है कि वाक्य किताबों में बहुत रेयर केसेस कहीं कोई एक किताब में मिलता है, ये शब्द ही नहीं मिलते इतने सारे एक किताब में। ये भी मैंने बहुत से किताबों से एक्साई किए हुए हैं एक जगह। तो तले शब्द जो है वो भी स्थान कोई तल है, तल मतलब स्थान संबंधी विशेषता। ऊपर नीचे, जैसे सुरेश ऊपर पढ़ रहा है, सुरेश ऊपर पढ़ रहा है, यहां ऊपर अव्यय है, क्रिया क्या पढ़ रहा है, पढ़ने की विशेषता क्या, ऊपर। तो इसकी स्थानवाचक की अगर पहचान करनी हो तो कहां से उत्तर आते हैं। जैसे सुरेश कब पढ़ रहा है उत्तर नहीं आएगा, सुरेश कहां पढ़ रहा है तो उत्तर आएगा ऊपर। सुरेश कहां पढ़ रहा है, ऊपर। तो कहां, देखो मोहन पास बैठा है, कहां बैठा है पास, मोहन दूर बैठा है, कहां बैठा है दूर बैठा है, मोहन इधर आओ, कहां आओ इधर आओ, उधर जाओ, कहां जाओ उधर जाओ, यहां, कहां यहां, वहां, जहां, तहां, दाएं बाएं, निकट, अंदर, बाहर, इस और, सर्वत्र शांति शांति, मतलब सर्वत्र यानी सब जगह, बाहर कोमा भीतर, चारों ओर आदि। ये शब्द अगर आपको कहीं पे मिल जाएं तो आप निश्चित रूप से क्रिया से ठीक पहले अगर इन शब्दों में से कोई आपको मिले, और इनमें से मिलेगा, सबसे खास बात तो यह है कि क्रिया से ठीक पहले इन शब्दों में से ही आपको कोई ना कोई मिलेगा और वहां होगा कौन सा, स्थानवाचक क्रिया विशेषण होगा। और अगर, और अगर, अगर इन शब्दों में से अगर आपको कोई वहां मिल जाता है तो वहां कालवाचक क्रिया विशेषण होगा। ये बहुत बढ़िया शब्द है और आज तक ऐसा नहीं हुआ कि इन शब्दों से एक्स्ट्रा आपको कोई शब्द जो है वो देखकर पूछा गया हो, तो आप इसको आराम से पढ़ सकते हैं। ठीक है, अब आप देखिए परिमाणवाचक। परिमाणवाचक में क्या होता है, इसमें क्रिया की मात्रा संबंधी विशेषता बताई जाती है और कितना से प्रश्न बनाने पर उत्तर आ जाता है। जैसे जिन विशेषणों से क्रिया की मात्रा अथवा उसके परिणाम, परिणाम नहीं है, ये परिमाण है, ये मिसप्रिंट है, परिमाण का बोध होता है, वहां परिमाणवाचक क्रिया विशेषण होता है। जैसे चाहे शब्द, निरा शब्द, जैसे चाहे, तुम जितना चाहे खा लो, तुम जितना चाहे खा लो। अब इसमें क्या होता है, चाहे से वाक्य जो है ना वो थोड़ा अजीब सा बनता है। अब इसमें जितना ऑलरेडी आ गया तो चाहे तो ऐसा लग रहा है जैसे इसी का सपोर्ट करने के लिए आया है ना।
चाहे मतलब तुम चाहे तो आओ, चाहे ना आओ। तो चाहे तो मतलब ये चाहे शब्द जो है आ, बहुत सी किताबें ऐसी है जिनमें परिमाणवाचक में ही दे रखा है, लेकिन इसका वाक्य नहीं दे रखा। तो हम अगर वाक्य इस प्रकार से बनाएं कि भाई जैसे हम चाहे शब्द का प्रयोग जो है वो जितना के साथ में ही करते हैं अक्सर, कि तुम जितना चाहे खा लो, है ना, जितना चाहे, कितना चाहे, उतना चाहे। तो ये चाहे शब्द जो होता है वो परिमाण को दर्शाने वाला शब्द है। तो आप इस बात को ध्यान रखें, ये ना सोचे कि नहीं। तो और एक बात हम उल्टा चलते हैं, थोड़ा सा उल्टा चल के देखेंगे ना, क्या ये समय बता रहा है क्या? काल नहीं बता रहा सर। तो क्या ये स्थान बता रहा है क्या? नहीं बता रहा सर। तो फिर किसमें आएगा? रीति। क्या ये कार्य करने का तरीका बता रहा है क्या? रीति नहीं बता रहा। तो किसमें आएगा ये शब्द? ये परिमाणवाचक में ही आएगा। तो कंफ्यूज ना हो, कई बार हमें किताबों में वाक्य नहीं मिलते हैं, इस कारण से हमें सब लोग कहते हैं नहीं सर ये सेट नहीं बैठ रहा। अरे सेट क्यों बैठाना है, सेट क्यों बैठाना है सर? कंफ्यूज हो रहे हैं। एक ये प्रश्न आता है सर कंफ्यूज हो रहे हैं, क्यों होना है कंफ्यूज? मैं कह रहा हूं चाहे अगर आ जाए किसी क्रिया से ठीक पहले चाहे आ गया और पूछा कौन सा क्रिया विशेषण है, तो परिमाणवाचक करना है, फिर कंफ्यूज क्यों होना है? या तो यह है कि नहीं सर हमें आप पे विश्वास नहीं है, तो फिर किताबें खंगालो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। वह तो निरा मूर्ख है, मतलब बिल्कुल मूर्ख है। कितना? बिल्कुल टोटल फाइनली बिल्कुल मूर्ख है, निरा। अत्यंत मतलब अधिक हुआ ना, अत्यंत। निपट अज्ञानी, निपट ये भी बिल्कुल वाला है, एकदम बिल्कुल निपट। अतिशय मतलब ज्यादा होता है, खूब, इति, जितना, उतना, कम, ज्यादा, ये अत्यंत वापस आ गया, बहुत, अति, कुछ, थोड़ा, बराबर, ठीक, खूब, केवल, अब बस करो, कितना करो, बस, बारी बारी, तिल तिल। अब एक यहां कंफ्यूजन आता है, जैसे वाक्य आता है दोस्तों, वह तिल तिल करके मरा। तो अब इसमें क्या है कि आपके दिमाग में यह प्रश्न आता है कि सर इसमें तो ऐसे आना चाहिए, वह कैसे मरा, तो हम कहेंगे तिल तिल करके मरा, है ना। तो सर ये रीतिवाचक क्रिया विशेषण होना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं है दोस्तों, इसमें परिमाणवाचक है। तिल तिल करने का मतलब है वह थोड़ा थोड़ा करके मरा, है ना, वह थोड़ा थोड़ा करके मरा। तो याद रखें तिल तिल का मतलब होता है थोड़ा थोड़ा। वह कैसे मरा? थोड़ा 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 करके मरा, तिल तिल कर, तड़फ तड़फ के। वो तड़फ तड़फ के अलग चीज होती है, वो कैसे मरा? तड़फ तड़फ कर मरा, वो रीतिवाचक में चला जाता है। तिल तिल का मतलब होता है, तिल होता है सबसे छोटा, जैसे हम बोलते हैं कि तुझे तिल बराबर ज़मीन भी नहीं दूँगा, तो तिल को मतलब सबसे छोटा आंकड़ा माना गया है, तो उसके मारने की मात्रा जो है ना, वो मरने की जो मात्रा है वो क्या है, थोड़ी है, मतलब धीरे धीरे करके मरा। अब धीरे धीरे करें तो फिर वो भी बात है रीतिवाचक में चला जाता है। तो तिल तिल का मतलब होता है थोड़ा थोड़ा, यहाँ पे थोड़ा थोड़ा लेने से ये जो है परिमाणवाचक में आता है। अब फिर से वही बात, नहीं नहीं सर हमें तो ऐसा नहीं लग रहा है, ऐसे आप गलत पढ़ा रहे हो सर, ये तो बिल्कुल गलत पढ़ा रहे हो। अच्छा गलत पढ़ा रहे हैं, ये गलत 101% ये गलत नहीं है, ये एकदम सही है कि तिल तिल करके मरने में परिमाणवाचक क्रिया विशेषण है। सर हमें यहाँ विश्वास नहीं है। अब विश्वास नहीं है आपको, यहाँ विश्वास जीतना है या कंपटीशन में चौवालीस हजार पांच सौ रुपए चाहिए, मुझे तो इतनी सी बात बता दो, चौवालीस हजार पांच सौ रुपए चाहिए तो इस पर विश्वास कर लो कि पेपर में अगर तिल तिल आ गया <coughs> तो याद रखना परिमाणवाचक क्रिया विशेषण करके आ जाना। जो विश्वास करते हैं, और जो विश्वास नहीं करते हैं वो चाहे रीतिवाचक करियाना, कोई बात नहीं, तुम लोग रीतिवाचक करके आओगे तो जो मुझ पे विश्वास करते हैं उनका सिलेक्शन हो जाएगा। बस इतनी सी बात कहता हूं, तो थोड़ा विश्वास करें। चाहे, निरा, अत्यंत, निपट, ये शब्द रट लो भाई। मैं तो एक बात बताऊं, मैंने तो 2012 देख लिया, 14 देख ली, 16 देख ली, 18 देख ली, चार तो सेकंड ग्रेड देख ली और दो थर्ड ग्रेड, ग्रेड थर्ड में भी इस प्रकार के प्रश्न आए, ऐसा ही देख ली, पटवारी देख ली, ग्राम। आज तक तो ऐसा कभी नहीं हुआ कि इन शब्दों के अलावा क्रिया से ठीक पहले इनके अलावा कुछ नया शब्द देकर पूछा गया। मैंने नहीं देखा, मैंने नहीं देखा, चाहे कालवाचक हो, ठीक है, चाहे कालवाचक हो यही शब्द आते हैं क्रिया से ठीक पहले, चाहे स्थानवाचक हो यही शब्द आते हैं क्रिया से ठीक पहले, और चाहे परिमाणवाचक हो क्रिया से ठीक पहले यही शब्द आते हैं। अब विश्वास करना या ना करना आपके, आपकी बात है। अब आगे देखिए, अगला है रीतिवाचक क्रिया विशेषण। वे अव्यय शब्द जो क्रिया के होने की रीति का बोध कराए। रीति का मतलब होता है तरीका, भाई क्रिया जो है वो कैसे संपन्न हो रही है, क्रिया जो है ना वो कैसे संपन्न हो रही है। तो इसमें देखो सहज, क्या है सहज, भाई जैसे शब्द देखो पहले, सहज, पैदल, एकाएक, हंसकर, धीरे धीरे। जैसे मैं आपको समझाता हूं, सारी किताबें धड़ाधड़ गिर गई, सारी किताबें धड़ाधड़ गिर गई। सारी किताबें कब गिर गई, क्या उत्तर आया? नहीं आया। सारी कब अगर से उत्तर आता तो कालवाचक होता। सारी किताबें कहां गिर गई, उत्तर आया? नहीं आया। स्थान, क्योंकि कहां से उत्तर आता तो स्थानवाचक हो जाता है। सारी किताबें कितनी गिर गई? उत्तर नहीं आया। क्यों? क्योंकि ये तो परिमाण हो जाता। सारी किताबें धड़ाधड़ गिर गई। सारी किताबें कैसे गिर गई? धड़ाधड़। यानी क्रिया कैसे हुई? धड़ाधड़ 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 के। पिताजी ने मेरा रिजल्ट देखते ही, परिणाम देखते ही घमा घम मारना शुरू कर दिया। कैसे? घमा घम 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 की आवाज आई थी। ठीक है, तुम एक काम करो, सारा, मैं सारा दूध गटा गट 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 करके पी गया। गट गट कैसे? गट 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 करके पी गया। तुम फटाफट आओ। कैसे आओ? फटाफट आओ, है ना। तुम ऐसे कैसे? यूं ही। तुम कैसे आए? यूं ही आ गया मैं तो, है ना। स्वयं, होले, निसंदेह, यथाशीघ्र। देखो ये भी शब्द होता है, वो रीतिवाचक का होता है, जितना जल्दी हो सके, है ना। यथा कैसे आओ? सहसा, तेज, धीरे धीरे। वह धीरे धीरे आ रहा है। कैसे आ रहा है? धीरे धीरे आ रहा है। उसके आने का तरीका कैसा है? धीरे धीरे। वह अचानक आ गया। कैसे आ गया? अचानक एकदम से सामने आ गया। अचानक, अचानक एकाएक सामने आ गया। मानो, शायद, मीठा। वह, कुछ लोग सोचते हैं मीठा विशेषण है, बिल्कुल मीठा विशेषण है, अगर संज्ञा के आगे लगेगा तो विशेषण है। जैसे वह, अच्छा ये क्रिया विशेषण कैसे है वो समझाता हूं। सुरेश मीठा गाता है, सुशीला मीठा गाती है। अब खुद सोच लो आप, मीठा सुशीला है तब भी मीठा है और सुरेश है तब भी मीठा गाता है। तो सुरेश मीठा गाता है, सुशीला मीठा गाती है, और हम सब भी होते तो मीठा गाते। तो मीठा शब्द में कोई परिवर्तन नहीं होगा, इसलिए जरूर है कि आम बहुत मीठा है, तो यहां पर यह जरूर क्रिया विशेषण के रूप में आ रहा है, लेकिन जब ये क्रिया विशेषण में मीठा रूप में आता है तो यहां पर इसमें कोई परिवर्तन नहीं होता है। ठीक है, तो ये सारे रीतिवाचक क्रिया विशेषण, और रीतिवाचक क्रिया विशेषण शब्दों के कोई अंत नहीं है। देखो मैंने नीचे कुछ लिख रखा है, रीतिवाचक क्रिया विशेषणों की संख्या गुणवाचक विशेषणों के समान अनंत है। कैसी है? अनंत है, बिल्कुल अनंत है, इसकी कोई लिमिट नहीं है। क्रिया विशेषणों के न्याय सम्मत वर्गीकरण में कठिनाई होने के कारण इस वर्ग में उन सब क्रिया विशेषणों को समावेश किया जा सकता है जिनका अंतर्भाव पहले कहे हुए वर्गों में नहीं हुआ है। सीधी सीधी लैंग्वेज साफ लिखिए। कामता प्रसाद गुरु ने लिखा है कि जो क्रिया विशेषण कालवाचक, स्थानवाचक, परिमाणवाचक में नहीं आते हैं वो सारे के सारे किसमें आ जाएंगे? रीतिवाचक में आ जाएंगे। तो रीतिवाचक का कोई अंत नहीं है, लेकिन मैं इतना जरूर कह सकता हूं दोस्तों, परिमाण, स्थान और काल, अगर आपने ये शब्द रट लिए, अगर आपने ये शब्द दो तीन बार समझ कर रट लिए, मैं रटने पर जोर नहीं देता हूं कभी भी, आपने अगर समझ कर इसको पढ़ लिया तो आपके गलत नहीं होगा, नहीं होगा और नहीं होगा। ये बात अगर आपको समझ आ गई है तो बहुत अच्छी बात होगी। मेरी बात को समझ आ, समझ रहे हो मेरी बात को? तो ये होता है रीतिवाचक, या वचक लिख रखा है, रीतिवाचक क्रिया विशेषण।
ठीक है, तो ये सारे हैं क्रिया विशेषण। क्लियर बात है? हाँ जी, देखो एक चीज और देखो, कालवाचक, स्थानवाचक, परिमाणवाचक और रीतिवाचक क्रिया विशेषण होते हैं, होते हैं ना। मैं यहां पर पांच सात वाक्य लिखता हूं, जैसे विकास अभी आया है, सुरेश ने आज ज्यादा खाया, कैलाश अचानक आया, धीरज ने मीठा गाया, तुम दाएं खड़े हो जाओ। ये वाक्य लिखा। आप अगर कब से प्रश्न करते हो तो हमेशा कालवाचक क्रिया विशेषण आएगा। आप अगर कहां से प्रश्न करते हो तो स्थानवाचक क्रिया विशेषण आएगा। आप अगर कितना से प्रश्न करते हो तो परिमाणवाचक, और अगर आप कैसे से प्रश्न करते हो तो रीतिवाचक आएगा। जैसे विकास अभी आया है तो विकास कहां आया, उत्तर आया क्या नहीं आया, विकास कितना आया, उत्तर आया क्या नहीं आया, विकास कैसे आया, गाड़ी से आया, पैदल आया, नहीं आया उत्तर, विकास कब आया, अभी आया, तो उत्तर आया तो कौन सा हुआ, कालवाचक क्रिया विशेषण। सुरेश ने आज ज्यादा खाया, सुरेश ने कब खाया नहीं पता, कहां खाया नहीं पता, कैसे खाया नहीं पता, कितना खाया, ज्यादा खाया, उत्तर आ गया। मैं आपका अव्यय टॉपिक कंप्लीट होने के साथ ही एक छोटा सा टेस्ट और लूंगा, वर्ण से लेकर अव्यय तक का, तो उसमें अव्यय के कुछ प्रश्न होंगे, तो आप समझोगे कि मैं जो पढ़ा रहा हूं ना वो एकदम सार्थक पढ़ा रहा हूं, गलत चीज नहीं पढ़ा रहा। अब मैं ज्यादा है ना उलझाता, मतलब यूं समझ सकते हो कि ज्यादा विद्वान नहीं बनाने का प्रयास करता, मैं शॉर्ट तरीके से आप तक अपनी चीज पहुंचा दूंगा। कैलाश अचानक आया, तो कैलाश कब आया नहीं पता, कहाँ आया नहीं पता, कितना आया नहीं पता, कैसे आया, अचानक आ गया वो। धीरज ने मीठा गाया, कब गाया नहीं पता, कहाँ गाया नहीं पता, कैसे गाया नहीं पता, कितना गाया, मीठा गाया, तो इसका मतलब परिमाणवाचक क्रिया विशेषण है। तुम दाएं खड़े हो जाओ, तुम कब खड़े हो जाओ नहीं पता, कैसे खड़े हो जाओ नहीं पता, कितना खड़े हो जाओ नहीं पता, तुम कहाँ खड़े हो जाओ, दाएं खड़े हो जाओ, ये पता चल गया। तो इस तरीके से हम जो है कब, कहाँ, कितना और कैसे लगाकर जो है वो प्रश्न करेंगे, अगर उत्तर आ जाए, जिसमें जो उत्तर आएगा उसमें वही क्रिया विशेषण होगा। तो ये बात उम्मीद करता हूं आपके समझ में आ गई होगी बहुत अच्छी तरीके से। देखो कोई भी टॉपिक हो, अगर आप अच्छे से पढ़ोगे तो कोई दिक्कत आपको कभी भी नहीं आएगी, है ना। ठीक है, तो अब जो ये क्लास है जिसने देख ली आ, उस उसको बहुत बढ़िया लगे मेरे ख्याल से। देखो इसमें क्या होता है कि टॉप एक क्लास जो है वो दो दिन में इसलिए दे रहे हैं ताकि आपकी जो है नियमितता भी बनी रहे और आप को जो है वो थोड़ा पढ़ने का मौका मिले। अब आपने क्रिया विशेषण यहाँ तक पढ़ लिया ना, अब आपके पास जो भी किताब मौजूद है, जो भी आपके पास गाइड है, किताब है, आप उस किताब को पढ़ो और देखो, आप देखना, मूल्यांकन जरूर करना, मूल्यांकन दोस्तों जरूर करना। और मूल्यांकन क्या करोगे, मूल्यांकन ये करना कि इतने शब्द किसी एक किताब में दे रखे हैं क्या? आप खुद कहोगे सर इतने शब्द एक किताब में नहीं दे रखे हैं। तो इतने शब्द ही बहुत होते हैं, कालवाचक, स्थानवाचक, परिमाणवाचक और रीतिवाचक। तो इतने शब्द अगर आप रट लेते हो तो भी आपके आपके जो है वो गलत नहीं होता। ठीक है, तो आज की क्लास को हम यहाँ समाप्त करेंगे। सामाजिक की टेस्ट सीरीज जो है वो इक्यावन रुपए वाली भी स्टार्ट कर दी है और क्लासेज अब तक सामाजिक की क्लासेज जो अपलोड नहीं की थी हमने, तो हिंदी पॉइंट एप्लीकेशन पर जो सामाजिक के कोर्स में हमने सामाजिक की क्लासेज अपलोड कर दी और एक नाम मात्र का चार्ज रखा है। और इसके अलावा टेस्ट सीरीज भी वहीं मिलेगी। नोट्स सर के पॉलिटी के नोट्स कंप्लीट होने ही वाले हैं। कल अभी सर ने बताया है कि कल या परसों तक पॉलिटी के नोट्स कंप्लीट हो जाएंगे। तो ये जो पॉलिटी की पीपीटीज हैं ये और इसके अलावा पॉलिटी के नोट्स, ये दोनों भी आपके दो तारीख से तीन तारीख के बीच में आ, सामाजिक वाले जो साथी हैं उनके अपलोड कर दिए जाएंगे। ठीक है, तो थोड़ी सी लेट जरूर होती है लेकिन अच्छा देने का प्रयास है ना, इसलिए लेट होती है। बाकी आपको और समय पर मिल जाएगा, ऐसी बात भी नहीं है कि समय निकल जाने के बाद आपको चीज मिलेगी, समय पर मिल जाएगा। दूसरा, सेकंड ग्रेड, सेकंड ग्रेड की जो तैयारी कर रहे हैं, जो सेकंड ग्रेड की तैयारी कर रहे हैं उनको मैं बता दूं कि उनकी जो टेस्ट सीरीज में जो प्रश्न अभी तक नहीं हो रखे थे, सेकंड ग्रेड की जो तैयारी कर रहे हैं उनका आज सत्रह नंबर टेस्ट जो है वो सत्रहवां टेस्ट भी जो है अपलोड हो चुका है। इनका एक मेजर टेस्ट अभी बाकी है जो है कल अपलोड हो जाएगा। तो आपको लगातार अच्छे प्रश्नों मिल रहे हैं, लगातार लगभग एक हज़ार से ज़्यादा स्टूडेंट जो हैं सेकंड ग्रेड की टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर चुके हैं और बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस के साथ टेस्ट दे रहे हैं। तो जिन्होंने टेस्ट सीरीज ज्वाइन नहीं की वो ज्वाइन करें। इसके अलावा हिंदी REET की भी इक्यावन रुपए की टेस्ट सीरीज जो है हमने लॉन्च कर दी है, जिन्होंने अब तक नहीं ली है वो ले सकता है। सात तारीख का आठ तारीख से टेस्ट स्टार्ट हो जाएंगे REET के। अभी सेकंड ग्रेड के चल रहे हैं, REET के टेस्ट सात तारीख से स्टार्ट होंगे, उससे पहले स्टार्ट नहीं होंगे। तो अब ज्यादा दिन नहीं है, पांच सात दिन है। तो यहां पर टेस्ट होंगे वो अलग हैं, वहां पर जो क्वेश्चंस होंगे वो अलग होंगे। ठीक है दोस्तों, तो बहुत बहुत धन्यवाद, मिलते हैं कल रात नौ बजे।